हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका APG Ki Duniya में और हम लोग करने जा रहे हैं formula map for projectile motion. तो गेट रेडी। देखिए बच्चों, आप लोगों ने प्रोजेक्टाइल का अपनी लाइफ के अंदर तो यूज़ किया ही होगा। जैसे कि आप लोग जब ग्राउंड में होते हैं, क्रिकेट ग्राउंड में, और जब आप किसी बॉल को ऐसे हिट करते हैं तो ये ग्राउंड टू ग्राउंड प्रोजेक्टाइल का केस होता है। हमारे सिलेबस में दो टाइप के प्रोजेक्टाइल है, ग्राउंड टू ग्राउंड और हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल। मान लीजिए कि आप लोगों ने एक बॉल को यू velocity से ऐसे प्रोजेक्ट किया है और हॉरिजॉन्टल के साथ में थीटा एंगल पे प्रोजेक्ट किया है, तो इस बॉल का जो पाथ होगा वो कुछ ऐसा होगा जैसा कि मैंने आपको इस डायग्राम के अंदर दिखाया है। ये जो पाथ है यही प्रोजेक्टाइल पाथ कहलाता है। ये जो velocity है इसके दो कंपोनेंट हो जाते हैं, एक तो यू कॉस थीटा और एक यू साइन थीटा। और इसकी जो velocity है किसी भी पॉइंट पर अगर आपको देनी हो तो हम लोग टेंजेंट के अलोंग velocity देते हैं। कहीं पे भी velocity निकालना हो तो ऐसे टेंजेंट के अलोंग velocity निकालते हैं। अभी देखिए इसके जितने भी फैक्टर्स हैं वो मैं आपको निकाल के बताता हूँ। एक एक बात करते हैं हम लोग। इस Projectile Motion का मोशन कैसा होगा एक्स एक्सिस के अलोंग और वाई एक्सिस के अलोंग। जैसे मैंने यू velocity से प्रोजेक्ट किया, इनिशियल velocity थीटा है तो उसका इस डायरेक्शन में कंपोनेंट हो जाएगा यू कॉस थीटा और वाई डायरेक्शन में कंपोनेंट हो जाएगा u sine theta. This is the initial velocity along x axis, this is the initial velocity along y axis. मैं सबसे पहले केवल एक्स डायरेक्शन के मोशन को स्टडी कर रहा हूँ। तो अगर इनिशियल velocity की बात की जाए तो इनिशियल velocity कितनी है बच्चों, यू कॉस थीटा। अच्छा, एक्स डायरेक्शन में acceleration की बात की जाए तो आप लोग जानते हो कि acceleration बराबर होता है फोर्स अपॉन मास। मैं ये मान के चल रहा हूँ कि एयर रेजिस्टेंस जीरो है और किसी भी टाइप का फोर्स एक्स डायरेक्शन में नहीं है, तो एक्स डायरेक्शन में कोई acceleration नहीं है। acceleration न होने का मतलब होता है कि न तो स्पीड बढ़ रही है और न ही कम हो रही है। अगर मेरे को यहाँ पर किसी भी पॉइंट पर, मान लीजिए मैंने t is equal to zero पर प्रोजेक्ट किया और किसी भी t टाइम पर मेरे को x डायरेक्शन की velocity चाहिए, तो देखो मैं कैसे निकालूंगा। V बराबर u प्लस ए टी होता है, आप लोग जानते हो। फर्स्ट इक्वेशन लगा दीजिए x एक्सिस के अलोंग, तो x एक्सिस में acceleration जीरो है। किसी भी टाइम पर x एक्सिस के अंदर velocity वही होती है जो उसकी इनिशियल velocity थी, मतलब u cos theta के बराबर ही रहती है। आप कोई सा भी टाइम ले लीजिए, किसी भी टाइम पर, किसी भी टाइम पर जब आप लीनियर velocity निकालेंगे पार्टिकल की, तो वो हमेशा इनिशियल velocity के बराबर ही आएगी। मतलब ये velocity हमेशा u cos theta ही रहती है, चाहे वो पार्टिकल कहीं पे भी है। अगर मेरे को कोई कहे कि x डायरेक्शन की जो velocity है और टाइम के बीच में ग्राफ ड्रॉ करो, तो ऐसा ग्राफ आएगा कि velocity हमेशा कांस्टेंट रहती है। अच्छा, अगर हमें कहा जाए कि t is equals to zero पर यहाँ से मोशन स्टार्ट हुआ है और यहाँ पे कोऑर्डिनेट जीरो कॉमा जीरो है और t टाइम पर पार्टिकल यहाँ पर पॉइंट P पर है और उसके कोऑर्डिनेट्स x कॉमा y है, तो ये पार्टिकल t टाइम में कितना चला? मुझे अगर इसका x कोऑर्डिनेट निकालना हो तो मैं क्या करूंगा, सेकंड इक्वेशन लगाऊंगा s is equals to u t plus half a t square. लेकिन सेकंड इक्वेशन जब मैं x एक्सिस में लगाऊंगा, मैं देखूंगा कि x एक्सिस में acceleration जीरो है, तो x एक्सिस का जो डिस्प्लेसमेंट है वो x, x एक्सिस की initial velocity u cos theta into t।
ये किसी भी टी टाइम पर, ये किसी भी टी टाइम पर एक्स डायरेक्शन का डिस्प्लेसमेंट है पार्टिकल का। तो ये फॉर्मूला हमेशा ध्यान रखना और ये फॉर्मूला हमेशा ध्यान रखना। Motion along y axis, Y axis में मोशन। बच्चों देखो वाई एक्सिस के अंदर जो इनिशियल velocity है वो कितनी है, यू साइन थीटा। तो initial velocity along y axis is u sine theta. अच्छा, वाई एक्सिस के अंदर मैं अगर acceleration निकालता हूँ तो वाई एक्सिस में acceleration कितना आएगा? आपको पता है कि कभी भी हो पार्टिकल acceleration नीचे की तरफ लगता है तो मैं acceleration बोलूंगा इसका माइनस जी। किसी भी पॉइंट पर acceleration वाई एक्सिस के अंदर माइनस जी रहेगा बच्चों, चाहे पार्टिकल कहीं पे भी है। माइनस का मतलब डाउनवर्ड है ना, इसलिए हम लोगों ने यहाँ पे माइनस का साइन लगाया। अच्छा, किसी भी टाइम पर अगर मैं velocity निकालता हूँ, टी टाइम पर velocity, तो टी टाइम पर इसकी velocity कैसे निकलेगी? Equals to u plus A T. और क्योंकि मेरे को वाई एक्सिस की velocity चाहिए तो मैंने वाई एक्सिस लगा दिया। तो यहाँ पर मैंने देखा कि वाई एक्सिस की जो इनिशियल velocity है वो है यू साइन थीटा, वो है u sine theta minus a y की वैल्यू है माइनस जी और ये है टी। तो ये जो वी वाई है, ये जो वी वाई है, इस वी वाई की जो वैल्यू है वो मैं लिख दूंगा u sine theta minus g t. ये जो मेरे पास में velocity आई है, अगर मैं इसके लिए ग्राफ ड्रॉ करता हूँ, इधर वी वाई लेता हूँ और इधर टी लेता हूँ, तो देखो जो मेरा ग्राफ आएगा वो ऐसा आएगा। ग्राफ मुझे ये बताएगा मेरी जो इनिशियल velocity थी वाई डायरेक्शन में वो यू साइन थीटा थी, फिर धीरे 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 जैसे पार्टिकल ऊपर की तरफ गया वाई डायरेक्शन की velocity कम होती जाएगी, क्योंकि velocity ऊपर की तरफ है और acceleration नीचे की तरफ है, दोनों में एंगल 180 डिग्री का है, तो रिटार्डेशन का काम करेगा। मेरे पार्टिकल की वाई डायरेक्शन की velocity जैसे जैसे पार्टिकल ऊपर जाता है कम होती जाती है, टॉप पर जाकर वो जीरो हो जाती है और जब पार्टिकल नीचे आता है तो वो वापस बढ़ने लग जाती है। तो जब ग्राउंड पे स्ट्राइक करता है वापस पार्टिकल तो velocity फिर दोबारा से यू साइन थीटा होती है, लेकिन डायरेक्शन उसका चेंज हो चुका होता है, तो ये माइनस यू साइन थीटा हो जाती है। अगर हमको किसी भी टाइम टी के ऊपर पार्टिकल का वाई कोऑर्डिनेट पूछा जाए, पार्टिकल का वाई कोऑर्डिनेट हम कुछ इस तरह से निकालेंगे। पार्टिकल यहाँ से यहाँ तक पहुंचा है तो ये उसका वाई कोऑर्डिनेट है। मैंने सेकंड इक्वेशन लगा दी वाई एक्सिस में, s is equals to u t plus half a t. Y axis का डिस्प्लेसमेंट वाई है, वाई डायरेक्शन की initial velocity u sine theta है इंटू टी। ए वाई की जगह माइनस जी लिखूंगा तो minus half g t square. ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। कई बार क्वेश्चंस के अंदर डायरेक्ट वाई कोऑर्डिनेट दिया हुआ होता है, तो आप हमेशा ध्यान रखना टी का जो कांस्टेंट, टी का जो कोएफिशिएंट होता है वो यू साइन थीटा होगा और टी स्क्वायर का जो कोएफिशिएंट है वो जी बाई टू होगा। जी की वैल्यू टेन अपॉन टू मतलब यहाँ पे फाइव। अगर यहाँ पे फाइव टी स्क्वायर लिखा हुआ आ रहा है, इसका मतलब जो भी हम एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं वो अर्थ पर कर रहे हैं। अगर यहाँ पे कुछ और आ रहा है, फाइव की जगह फोर आ रहा है, एट आ रहा है, है ना, ट्वेंटी आ रहा है, तो उसका मतलब हम किसी दूसरे प्लेनेट पर हैं और वहां पे ग्रेविटी की वैल्यू कुछ अलग है। इसके बाद में velocity एट एनी इंस्टेंट, किसी भी टाइम पर देखो मैंने आपको एक्स और वाई की velocity निकलवा दी। एक्स एक्सिस की जो velocity है वो हमेशा यू कॉस थीटा रहती है और वाई डायरेक्शन की जो velocity है वो u sine theta minus g t हो जाती है।
तो अगर वेक्टर फॉर्म में मैं किसी भी टाइम पर velocity लिखता हूँ तो वो हो जाएगी v x i cap plus v y j cap. V x की वैल्यू है u cos theta into t, v cos theta into i cap plus u sine theta minus g t j cap. देखो यहाँ पे टी की टर्म आ रही है, यहाँ पे टी की टर्म नहीं आ रही है क्योंकि एक्स डायरेक्शन की velocity हमेशा कांस्टेंट है। अगर आपसे स्पीड पूछी जाए, स्पीड बराबर हो जाएगा आई कैप की कोएफिशिएंट का स्क्वायर प्लस जे कैप की कोएफिशिएंट का स्क्वायर। कभी-कभी ये भी पूछा जाता है कि जो velocity है ये एक्स एक्सिस के साथ में या हॉरिजॉन्टल के साथ में कितना एंगल बनाएगी, तो ये टेन अल्फा निकलता है। Tan alpha is equals to v y upon v x, तो v y is equals to u sine theta minus g t and v x is equals to u cos theta. Okay, I think ये सारी बातें आप लोगों के माइंड में फीड हो रही है। Time of ascent, time of ascent का मतलब होता है कि यहाँ से जो मैंने प्रोजेक्ट किया है तो पार्टिकल को टॉप तक जाने में कितना टाइम लगेगा, time of ascent. एक्चुअली यहाँ पर जो इनिशियल velocity होती है वाई डायरेक्शन की वो यू साइन थीटा होती है और टॉप मोस्ट पॉइंट तक जाते जाते velocity जीरो हो जाती है। अगर मैं इस पॉइंट ओ से लेकर और इस हाईएस्ट पॉइंट तक फर्स्ट इक्वेशन लगाता हूँ, v is equals to u plus a t, और ये भी वाई डायरेक्शन में लगाता हूँ। वाई डायरेक्शन की initial velocity u sine theta, y direction में acceleration माइनस जी, टॉप तक जाने का टाइम टी नॉट, टॉप पर जाकर वाई डायरेक्शन की velocity जीरो, टॉप तक जाने का जो टाइम होता है वो होता है u sine theta upon g. ये जो u साइन थीटा है ना, it is the initial velocity along y direction, तो ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है time of flight. Time of flight का मतलब होता है पूरा टाइम, ये यहाँ से लेकर और पूरा ग्राउंड तक आने में टाइम, तब जितनी देर तक पार्टिकल हवा में रहा वो टाइम। तो अगर ऊपर तक जाने का टाइम टी नॉट होता है तो वापस नीचे आने का टाइम भी टी नॉट होता है, दोनों टाइम बराबर होते हैं। टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट हो जाएगा two t naught, means this is two u sine theta upon g, ये हो गया टू यू वाई अपॉन, एक और बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। अच्छा, इसके बाद में नेक्स्ट आता है maximum height. Okay, maximum height निकालने जा रहे हैं। अगर आपको मैक्सिमम हाइट निकालनी हो तो आपको पता है कि यहाँ पर वी वाई बराबर जीरो है और इनिशियल velocity जो थी वाई डायरेक्शन में यू साइन थीटा थी। अगर मैं ओ से लेकर ए तक थर्ड इक्वेशन लगा देता हूँ वाई डायरेक्शन में, v square is equals to u square plus two a s हो जाएगा। So final velocity is zero along y axis and initial velocity is u sin theta and uh, this is minus two, minus क्यों लगाया क्योंकि ए वाई की वैल्यू माइनस जी होगी and height is h, h बराबर आया u square sine square theta upon two g. U sine theta is the initial velocity along y axis, And this is the formula of maximum height. Okay, horizontal range. आपने एक बॉल को हिट किया और ये कितनी डिस्टेंस पे जाके वापस ग्राउंड पे गिरी, वो हॉरिजॉन्टल range होती है। This point is O and let us this point is B. अगर मैं O से लेकर B तक सेकंड इक्वेशन लगाता हूं अलोंग एक्स एक्सिस, तो एक्स डायरेक्शन में जो इसका डिस्प्लेसमेंट है वो आर है। एक्स डायरेक्शन की initial velocity u cos theta होती है and t is the total time of flight, ये जीरो है। First formula is u cos theta into t. देखो range के बहुत अच्छे अच्छे फॉर्मूले बनते हैं यहाँ पर। And total time of flight होता है two u sine theta upon g. तो ये एक बड़ा फेमस फॉर्मूला है इसका, इसको ऐसे लिखते हैं two u sine theta u cos theta upon g. अच्छा, यू साइन थीटा क्या था? Initial velocity along y axis. U cos theta क्या था? Initial velocity along x axis. तो ये एक बहुत फेमस फॉर्म है इसका कि range बराबर टू इंटू वाई डायरेक्शन की initial velocity into x direction की इनिशियल velocity अपॉन जी। अच्छा, जब आप इसको सॉल्व करते हो तो u into u u square हो जाता है एंड ये जो टू है and sine theta and cos theta ये मिलकर हो जाता है u square sine two theta upon g. बच्चों को बहुत अच्छा लगता है ये formula, r is equal to u square sine two theta upon, this is the formula of the range. अच्छा, आप आपसे मैक्सिमम हॉरिजॉन्टल range पूछिए। अब range का फॉर्मूला मैंने आपको बताया u square sine two theta upon g. अब ये range मैक्सिमम तब मिलेगी ना जब साइन टू थीटा मैक्सिमम होगा। आप लोग जानते हो साइन की जो वैल्यू है वो मैक्सिमम वन हो सकती है, ज़्यादा कभी नहीं होती। और ये कब होती है? जब थीटा 90 डिग्री होता है, और इसका मतलब theta is equal to 45 degree हो गया। अगर आप एक बॉल को 45 डिग्री पर हिट करोगे ना तो ये मैक्सिमम डिस्टेंस पे जाके गिरेगी, इससे ज़्यादा दूर कभी नहीं जा सकती। आप चाहे इससे ज़्यादा एंगल से फेंकोगे तो ज़्यादा हाइट पे चली जाएगी, लेकिन कम डिस्टेंस पे जाएगी। इससे कम एंगल पे फेंकोगे तो भी इसके पहले आके गिरेगी, लेकिन इतनी range कभी नहीं मिलेगी। तो the maximum range is given by u square upon, ये मैक्सिमम range का फॉर्मूला हो गया। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन ले, ले रहे हैं हम लोग, same range case. Same range कब मिलती है? तो सेम range की जो कंडीशन होती है वो ये होती है कि अगर आप एक पार्टिकल को थीटा एंगल से प्रोजेक्ट करेंगे तो जितनी range मिलेगी, अगर आप उसको 90 माइनस थीटा एंगल से प्रोजेक्ट करेंगे तो भी एग्जैक्टली उतनी ही range मिलेगी। दोनों ही केसेस के अंदर बॉल जो है वो एक ही जगह पे जाके गिरेगी, ये सेम range का केस होता है। तो मान लीजिए कि जब मैंने थीटा एंगल से प्रोजेक्ट किया तब इसका time of flight T one था, और जब थीटा टू से किया तो time of flight T two था। टी वन की वैल्यू कितनी आएगी? Two u sine theta upon g.
लेकिन टी टू की वैल्यू आएगी टू यू, जो दूसरा वाला एंगल है जिसके लिए सेम range मिल रही है वो है 90 minus theta upon g. Condition आप लोग याद रखिएगा, थीटा और 90 माइनस थीटा, तो आपकी range आ गई two u cos theta upon g. ये time of flight आ गया two u cos theta upon g and this is two u sine theta upon g. अच्छा, एक आपसे हाइट्स पूछी जाती है। अगर आपने इतने एंगल से फेंका है तो हाइट एच वन है और इससे फेंका है तो हाइट एच टू है। तो ये u square sine square theta upon two g हो गया और ये u square sine 90 minus theta का whole square upon two g, it means ये u square cos square theta upon two g. कई बार एच वन और एच टू का रेशियो पूछ लिया जाता है, टी वन और टी टू का रेशियो पूछ लिया जाता है। आ, हमने देखा कि ये वाला जो टाइम पीरियड है वो टी वन है और 90 माइनस थीटा पर टी टू है और जो range है वो आर है। तो इनमें एक रिलेशन होता है टी वन टी टू बराबर टू आर अपॉन जी, एक इनका रिलेशन होता है जो आपको याद रखना है। And T one into T two is proportional to range के होता है। जितना ज़्यादा range होगा टी वन और टी टू का जो प्रोडक्ट है ये भी उतना ही ज़्यादा होगा। तो ये इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स हैं। Relation between horizontal range and height, ये जो हाइट है ये एच है और जो हॉरिजॉन्टल range है वो आर है। अगर मैं एच और आर का रेशियो निकालता हूँ तो ये रेशियो आता है one upon four tan theta. ये फॉर्मूला आप लोग याद रखिएगा, ये बड़ा यूजफुल फॉर्मूला है। अच्छा, इसके अलावा डिस्प्लेसमेंट भी पूछ लिया जाता है कई बार, जैसे इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट के बीच डिस्प्लेसमेंट पूछ लिया। डिस्प्लेसमेंट अगर मैं निकालता हूँ तो ये आता है root h square plus r square. मेहनत करते जाओ बस, फॉर्मूले है ना बिल्कुल आपकी टिप्स पे होने चाहिए। Equation of trajectory, equation of trajectory का मतलब होता है कि किसी भी पॉइंट पे इसकी कोऑर्डिनेट्स अगर एक्स और वाई हैं, इनमें रिलेशन निकालना। तो equation of trajectory का जो फॉर्मूला आता है वो ये आता है कि एक्स की वैल्यू जैसे मैंने आपको बताया था u cos theta into t होती है, एक तो ये ध्यान में रखना है, और वाई की वैल्यू होती है u sin theta into t minus half g t square. अगर यहाँ पे टी की वैल्यू आप यहाँ से x upon u cos theta रखते हो तो आपको y बराबर मिलता है tan theta into x minus g x square upon two u square cos square. ये जो इक्वेशन है ना, इसी इक्वेशन का पाथ ये वाला है जो हम लोग यहाँ पर बनाते हैं, ये प्रोजेक्टाइल का पाथ कहलाता है पैराबोला। लेकिन यहाँ पे ये भी ध्यान रखना आप, x बराबर u cos theta into t, x की इक्वेशन में t का कोएफिशिएंट u cos theta होता है और y की इक्वेशन। इसी को जब और सॉल्व करते हैं तो y बराबर tan theta into x one minus x upon r, ये दोनों ही equation of trajectory कहलाती है और ये हमें डायरेक्ट याद रहनी चाहिए। एनर्जी ऑफ प्रोजेक्टाइल, देखो जब मैंने इसको प्रोजेक्ट किया तो बिल्कुल ये जो पॉइंट ओ है उस पॉइंट ओ पर जो भी एनर्जी होती है वो काइनेटिक एनर्जी होती है, क्योंकि हम लोग रेफरेंस लाइन जो है वो अगर ग्राउंड को लेते हैं तो यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी जीरो मानी जाती है।
Half m v square. Energy conservation हमेशा लगता है। मैक्सिमम हाइट पे अगर बात की जाए, पार्टिकल की velocity है यू कॉस थीटा, तो at this point maximum height अगर मैं काइनेटिक एनर्जी निकालता हूँ तो वो होता है हाफ पार्टिकल का मास टू पार्टिकल की velocity का होल स्क्वायर। और पोटेंशियल एनर्जी निकालता हूँ तो वो आता है एम जी इंटू एच, और एच की वैल्यू होती है u square sine square theta upon two g. ये एनर्जी के फॉर्मूले हैं। किसी भी पॉइंट पे आप लोग एनर्जी निकालें, हमेशा जो एनर्जी का वैल्यू है टोटल सम वो हाफ एम यू स्क्वायर के बराबर आएगा। Liner momentum, liner momentum निकालने के लिए सिंपल आपको velocity के एक्सप्रेशन को मास से मल्टीप्लाई करना है तो liner momentum आ जाएगा। जैसे एक्स डायरेक्शन की initial velocity u cos theta है, इनिशियल मोमेंटम निकालना हो तो मास से मल्टीप्लाई कर दो। वाई डायरेक्शन की initial velocity u sine theta है, मोमेंटम निकालना हो तो मास से मल्टीप्लाई कर दो। किसी भी टी टाइम पर अगर एक्स डायरेक्शन का मोमेंटम निकालना है तो velocity को मास से मल्टीप्लाई कर दो। वाई डायरेक्शन का चाहिए तो वाई डायरेक्शन की जो velocity होती है उसको आप मास से मल्टीप्लाई कर दो। सिंपल liner momentum आ जाता है। चेंज इन liner momentum, कभी भी आपको t is equals to zero से लेकर t is equals to t के बीच में चेंज इन liner momentum निकालना हो तो इसका फॉर्मूला होता है minus m g t j cap. देखो x में तो कोई मोमेंटम में चेंज होगा नहीं क्योंकि x के अंदर जो velocity है वो तो कांस्टेंट है, केवल y में चेंज होता है तो minus m g t, t जो है वो यहाँ से यहाँ तक आने का टाइम है। चेंज इन मोमेंटम जो है वो ना तो u पे डिपेंड करता है और ना ही थीटा पे डिपेंड करता है, वो केवल पार्टिकल के मास पर और टाइम पर डिपेंड करता है। और हमेशा इसका जो वैल्यू है वो माइनस वाई एक्सिस के अंदर इसकी वैल्यू आती है। किसी भी पॉइंट पर एंगुलर मोमेंटम पूछा जाए तो एंगुलर मोमेंटम का फॉर्मूला होता है एम वी इंटू आर, जहाँ पे वी परपेंडिकुलर लिखते हैं या हम इसको ऐसे लिखते हैं r perpendicular into p, perpendicular distance into linear momentum. जैसे मान लीजिए टॉप मोस्ट पॉइंट के ऊपर velocity होती है यू कॉस थीटा, तो बॉडी के मास से मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो liner momentum आ जाता है। अगर मेरे को इस ओरिजिन पॉइंट के रेस्पेक्ट में एंगुलर मोमेंटम निकालना हो, एंगुलर मोमेंटम बराबर perpendicular distance into linear momentum, तो the perpendicular distance is maximum height and momentum is m u cos theta. तो यहाँ पर हम लोग एच की वैल्यू पुट कर सकते हैं, square sine square theta upon two g is m cos theta. So angular momentum आ गया m cube sine square theta cos theta upon g. बाकी आप किसी भी पॉइंट पर एंगुलर मोमेंटम निकाल सकते हैं, बस आपको उस पॉइंट के ऊपर क्या करना होगा, liner momentum देखना होगा और परपेंडिकुलर डिस्टेंस देखना, वो कोई सा भी पॉइंट हो सकता है। आ, एक और बहुत अच्छा केस बनता है, when particle at same height at two different times t one and t two, how to find total time of flight. मान लीजिए पार्टिकल जो है सेम हाइट पर, सेम हाइट पर एक बार तो time t is equals to t one पर है और एक time t is equals to t two पर है, उसका टोटल time of flight क्या होगा? ये टी वन जो है ना वो ये वाला टाइम है और टी टू जो है वो पार्टिकल को यहाँ से यहाँ तक आने का टाइम। बच्चों देखो, अगर पार्टिकल को यहाँ से लेकर और यहाँ तक आने में टी वन टाइम लगा है इस पॉइंट से लेकर और नीचे तक आने का टाइम भी टी वन होगा। तो टोटल time of flight देखा जाए तो टी वन तो ये और टी टू ये, टोटल time of flight बराबर हो जाता है T one plus T two. ये रिजल्ट जितने ज़्यादा आपको याद रहेंगे ना उतना बढ़िया है। एक और बहुत डायरेक्ट केस बनता है कि एक पार्टिकल को आप लोगों ने यू velocity से प्रोजेक्ट किया, तो जब पार्टिकल की इंस्टेंटेनियस velocity इनिशियल velocity के परपेंडिकुलर हो जाती है, ऐसा कितने टाइम पर होता है और उस टाइम इसकी velocity कितनी होती है। तो दो रिजल्ट्स इसके ध्यान रखना, t is equals to u cos theta upon g, इतने टाइम पर velocity इनिशियल velocity के परपेंडिकुलर हो जाती है और उस टाइम पे जो velocity होती है उसकी वैल्यू होती है u cot theta. Effect of air resistance, अभी तक जितने भी केसेस किए हैं उनमें एयर रेजिस्टेंस को काउंट नहीं किया था ना। एयर रेजिस्टेंस को काउंट किया जाए और एयर रेजिस्टेंस के कारण जो acceleration प्रोड्यूस हो रहा है उसकी वैल्यू ए हो, तो हमेशा ध्यान रखना कि एयर रेजिस्टेंस मोशन के अपोजिट होता है। तो पार्टिकल ऊपर जा रहा है, पार्टिकल ऊपर जा रहा है तो एयर रेजिस्टेंस नीचे लगेगा, ग्रेविटी भी नीचे है। इस तरह से जब पार्टिकल नीचे की तरफ आ रहा है, इसका मोशन जो है वो नीचे है, तो ये ऊपर की तरफ लगेगा और जी जो है वो नीचे की तरफ होगा। तो यहाँ पर ऊपर जाने का जो टाइम है वो वैल्यू हो जाएगी आपका u sine theta upon g लिखते थे पहले, तो ये जी प्लस ए हो जाएगा क्योंकि दोनों ऐड हो रहे हैं। और नीचे आने का जो टाइम है उसमें देखो जी और ए अपोजिट है, this is u sine theta upon g minus a. ये बच्चों सारे केसेस हुए हमारे ग्राउंड टू ग्राउंड प्रोजेक्टाइल के। मजा आ रहा है ना बच्चों, एकदम मजा आ रहा है भाई, और एकदम हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल की तरफ मूव कर रहे भाई अपन। देखो projectile motion when a particle is fired horizontally, अपन ने क्या करा भाई, एक पार्टिकल को ऐसे यू velocity से प्रोजेक्ट कर दिया भाई हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में। तो ये जो पार्टिकल है ना भाई, ये ऐसे आएगा, किसी भी पॉइंट पे इसकी velocity आप ऐसे दोगे और इसकी velocity के दो कंपोनेंट होंगे किसी भी टाइम पर। टी टाइम पर पार्टिकल मान लीजिए यहाँ है, ये एक्स डायरेक्शन की velocity और ये वाई डायरेक्शन की। तो चलो एक एक को स्टडी करते हैं। पहले सिर्फ एक्स डायरेक्शन का मोशन देखते हैं और फिर वाई डायरेक्शन का मोशन देखते हैं। तो एक्स डायरेक्शन में जो इनिशियल velocity है भाई वो कितनी है, यू। एक्स डायरेक्शन का acceleration कितना है, जीरो, कोई फोर्स नहीं लग रहा। तो एक्स डायरेक्शन में velocity में कोई चेंज नहीं होगा। आप किसी भी पॉइंट पर एक्स डायरेक्शन की velocity निकालो, वो क्या आएगी बच्चों, सेम आएगी, हमेशा ही वो यू के बराबर रहेगी। इसका मतलब एक्स डायरेक्शन की velocity का टाइम के साथ में ग्राफ ड्रॉ करोगे तो ऐसा आएगा। किसी भी टाइम पर velocity इनिशियल velocity के बराबर है और उसकी वैल्यू यू है। अच्छा मान लीजिए टी टाइम में पार्टिकल ने एक्स डिस्टेंस ट्रेवल करी, तो एक्स डायरेक्शन का डिस्प्लेसमेंट निकालना हो तो कैसे निकालोगे, एस बराबर U T plus half A T.
एक्स में लगा दो, एक्स डायरेक्शन में कोई acceleration नहीं है, तो एक्स डायरेक्शन का जो डिस्प्लेसमेंट है वो एक्स और जो velocity है वो u into t, x is equals to u t. छोटे छोटे रिजल्ट्स है ना, जिंदगी बना देते हैं बच्चों। और किसी भी टी टाइम पर अगर मैं बात करता हूँ तो इसके कोऑर्डिनेट एक्स और वाई हैं, और वाई एक्सिस का मोशन देखा जाए, देखो वाई एक्सिस की इनिशियल velocity कितनी है बच्चों, जीरो है। वाई डायरेक्शन का acceleration कितना है, माइनस जी, है ना। कहीं पे भी है पार्टिकल, उस पर ग्रेविटी लगेगी ना नीचे, डाउनवर्ड ही लगेगी तो माइनस आएगा। किसी भी टाइम पर वाई डायरेक्शन की velocity निकालोगे तो v बराबर u प्लस ए टी लगाना। वाई डायरेक्शन की इनिशियल velocity जीरो है, ये माइनस जी और ये t। वाई डायरेक्शन में सारे रिजल्ट्स हमको वो मिलेंगे जो फ्री फॉल के होते हैं। वी वाई और टी में ग्राफ ड्रॉ करोगे तो ऐसा आएगा, जैसे जैसे पार्टिकल नीचे जाएगा उसकी वाई डायरेक्शन की velocity बढ़ती जाएगी। तो वाई डायरेक्शन की velocity किसी भी टाइम पर दोगे तो वो क्या होगी बच्चों, माइनस जी टी। किसी भी टाइम पर नेट स्पीड निकाल रहे हैं, टी टाइम पर आया पार्टिकल, एक्स डायरेक्शन की velocity u i, Y direction की velocity g t I, net velocity निकालोगे तो इधर आएगी। नेट velocity बराबर आएगा v x i cap plus v y j. V x की वैल्यू है u two i cap minus g t j. अगर आपको उसका मैग्नीट्यूड चाहिए हो तो रूट आई कैप के कॉफिशिएंट का स्क्वायर एंड जे कैप के कॉफिशिएंट का स्क्वायर, तो माइनस का स्क्वायर होके प्लस ही हो जाएगा। कभी आपको हॉरिजॉन्टल के साथ में इसका एंगल पूछ लिया जाए, tan alpha is equals to perpendicular upon base, perpendicular is V Y and base is V, this is G T and this is U. ये मेरे पास किसी भी टाइम पर इसका हॉरिजॉन्टल के साथ में एंगल आ गया। Time of flight, time of flight का मतलब ऊपर से लेकर और पार्टिकल को नीचे तक आने में कितना टाइम लगा। तो अगर मैं यहाँ से लेकर इस पॉइंट ओ से लेकर इस पॉइंट ए तक सेकंड इक्वेशन लगाता हूँ वाई एक्सिस में, देखो s is equals to U T plus half A T square. Y axis के अंदर जो डिस्प्लेसमेंट हुआ है पार्टिकल का वो माइनस एच हुआ है, क्योंकि ऊपर से नीचे की तरफ गए ना, माइनस में लिखेंगे। वाई डायरेक्शन की इनिशियल velocity जीरो है और नीचे की तरफ acceleration माइनस जी और टाइम टी, तो h is equals to half g t square. देखो ये बिल्कुल फ्री फॉल वाले केसेस आ रहे हैं। टी बराबर हो गया root two h upon g. H height के एक टावर से आप एक गेंद को ऐसे हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में प्रोजेक्ट करोगे तो उसको जो टाइम लगेगा नीचे तक पहुंचने वो root two h upon g हो। हॉरिजॉन्टल range मतलब ये वाली डिस्टेंस, पॉइंट ओ और ये पॉइंट ए। अगर ओ से लेकर ए तक मैं एक्स डायरेक्शन में सेकंड इक्वेशन लगाता हूँ, s is equals to U T plus half A T square. तो डरना मत, घबराना मत भाई, देखो अपन पूरी कोशिश कर रहे हैं इसको की सारी चीज़ें बता दूं मैं आपको। एक्स डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट आर है और इनिशियल velocity ये यू है और जो टाइम है वो टी है। इसको लिख सकता हूँ u root two h upon g. सारे फॉर्मूले आप लोगों को याद होने चाहिए। देखो मैं एक लय के अंदर बोल रहा हूँ, बिल्कुल इसी अंदाज में आपको भी याद होने चाहिए। Striking speed on the ground, कितनी स्पीड से ये पार्टिकल ग्राउंड को हिट करेगा। देखो एक्स डायरेक्शन की velocity तो यू ही रहेगी और वाई डायरेक्शन की velocity अगर मैं निकालता हूँ तो एक्स डायरेक्शन की तो यू ही रहेगी, मैंने आपको बताया, इसमें कोई चेंज नहीं होता। और वाई डायरेक्शन की velocity अगर मैं निकालता हूँ तो मैं थर्ड इक्वेशन लगाता हूँ वाई डायरेक्शन, तो मैंने थर्ड इक्वेशन लगाई वाई डायरेक्शन। आ, तो ये इनिशियल velocity जो है वाई डायरेक्शन की वो जीरो है, यहाँ पे कोई velocity नहीं है। acceleration नीचे की तरफ है तो माइनस जी और डिस्प्लेसमेंट भी वाई डायरेक्शन का माइनस एच, वी वाई बराबर आ गया root two g. H height से जब गिराओगे वाई डायरेक्शन की velocity है। तो स्ट्राइकिंग स्पीड की अगर मैं बात करता हूँ, मान लीजिए स्ट्राइकिंग स्पीड वी, वी बराबर हो जाएगा root v x square plus v y square. V x का स्क्वायर मतलब u square and root two g h का स्क्वायर मतलब इतनी स्पीड से ये ग्राउंड को हिट करेगा बच्चा। Okay, equation of trajectory. Equation of trajectory का मतलब होता है किसी भी टाइम पर एक्स और वाई कोऑर्डिनेट में रिलेशन नहीं। देखो मैंने आपको बताया था कि एक्स बराबर कितना होता है, यू टी होता है, और अगर वाई कोऑर्डिनेट निकालना हो तो आप ओ से लेकर इस पी पॉइंट तक सेकंड इक्वेशन लगा दीजिए, s is equal to u t plus half a t square along y axis. तो वाई कोऑर्डिनेट पार्टिकल का वाई है, वाई डायरेक्शन की इनिशियल velocity जीरो है, minus g and t square. यहाँ से मैं टी की value x upon u put कर सकता हूँ, x square upon u square and y is equal to हो गया minus half g x square upon u. ये equation of trajectory आई बच्चों, इसके पाथ का इक्वेशन आया। When particle is projected at an angle from top of the tower, मतलब अगर मैं यहाँ से किसी एंगल पे प्रोजेक्ट करता हूँ पार्टिकल को, एंगल पे पार्टिकल यूं Projectile Motion करता हुआ नीचे जाए। ऐसे में आपसे range भी पूछी जा सकती है, तो ऐसे में आपसे time of flight भी पूछी। तो आप एक सिंपल सा काम किया करें, ए से लेकर बी तक डायरेक्ट इक्वेशन लगाओ आप, जैसे सेकंड इक्वेशन लगाए s is equal to u t plus half a t square, और ये मैंने वाई डायरेक्शन में लगा दी। तो वाई डायरेक्शन का जो डिस्प्लेसमेंट है ना, ऊपर यहाँ से नीचे आया, वाई डायरेक्शन का डिस्प्लेसमेंट है माइनस एच। वाई डायरेक्शन की इनिशियल velocity देखो, इधर तो यू कॉस थीटा होगी और इधर यू साइन थीटा होगी, तो ये मैंने यू साइन थीटा लिख दी, तो t minus half g t square. Quadratic equation बन जाएगी, इससे आप लोग टाइम निकाल सकते हैं।
एक बहुत इंपॉर्टेंट केस और है, striking speed on ground in three different cases. अगर मैं एक टावर, एच हाइट का टावर और यहाँ से एक बॉल को फ्री फॉल कर देता हूँ, जब ये ग्राउंड को हिट करेगा कितनी स्पीड से हिट करेगा, तो आप कहेंगे सर रूट जू, रूट टू जी एच से हिट करेगा। चलिए अगर इसी बॉल को मैं नीचे की तरफ यू velocity से प्रोजेक्ट करता है ना, तब क्या होता, वी स्क्वायर बराबर U square plus two A S. Y direction में लगा दी मैंने, वाई डायरेक्शन की इनिशियल velocity माइनस यू है, acceleration की वैल्यू माइनस जी और ये माइनस एच, वी वाई की वैल्यू आ जाती है root U square plus two G H. इसी तरह से इसको मैं वी टू बोल देता हूँ। चलो अगर मैं यू velocity से ऊपर की तरफ प्रोजेक्ट करता हूँ तो जब ये ऊपर जाके फिर वापस नीचे आएगी तो आप देखेंगे यहाँ पे जो ग्राउंड को जिस स्पीड से हिट करता है U square plus two G H ही होता है। अच्छा, और अगर मैं इससे यूँ हिट करता, ऐसे यू velocity से भेजता तो ये ऐसे आके गिरता। इस केस में भी velocity मैंने आपको बताया था अभी थोड़ी देर पहले root U square plus two G H होती। तो एक बॉल को चाहे मैं ऐसे फेंकूं, चाहे ऊपर की तरफ फेंकूं, चाहे मैं ऐसे फेंकूं, ग्राउंड पे तीनों ही केसेस में ये सेम स्पीड से टकराती हैं और ये स्पीड फ्री फॉल की जो स्पीड होती है उससे ज़्यादा होती है। ये बच्चों मैंने अपन लोगों ने सारी बातें Projectile Motion की, इनको बिल्कुल सिक्वेंशियली अपनी कॉपी में नोट कर लेना। And wish you all the best for your bright future. Keep connected with APG Ki Duniya. मैं वो आपके लिए सब कुछ करूंगा जो आपकी सफलता के लिए आवश्यक है। Thank you so much and love you so much.